बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I am Muhammad Arsalan from Grammar A to Z. Let's discuss review 2 of 9th class English. The police dispersed the crowd. वो हमसे पूछता है जो क्राउड है ये कौन सा noun, countable noun, uncountable noun, material noun है या कलेक्टिव नाउन। सबसे पहले आंसर देने से पहले हम समझते हैं काउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन वो होता है जिसे आप गिन सकते हैं, जिसे आप काउंट करते हैं। मटीरियल नाउन वो होता है जिससे कोई नई चीज बना लेते हैं अमूमी तौर पर हम, जैसे वुड है। कलेक्टिव नाउन क्या होता है सर? कलेक्टिव नाउन असल में नाम है ग्रुप ऑफ पीपल का या ग्रुप ऑफ थिंग्स का, जो एक नाम हम डिवाइस करते हैं उसे हम कलेक्टिव नाउन कहते हैं, और नॉर्मली ये सिंगुलर यूज होता है, जैसे हर्ड है, ग्रुप है। अब जो क्राउड है हम इसे कहते हैं हुजूम, और अनकाउंटेबल जो नाउन है सर वो आपका, आप कहते हैं कि ये अनकाउंटेबल है, ये गिना नहीं जा सकता, जैसे आपका शुगर है, सैंड है, ठीक होगा सर, हनी है, मिल्क है, वाटर है। तो पुलिस ने हुजूम को मुंतशिर कर दिया। पुलिस जो है आपका सब्जेक्ट नाउन है, ये भी आपका कलेक्टिव नाउन है, याद रखिएगा। डिस्पर्स जो है ये सर पास्ट फॉर्म है डिस्पर्स की, रेगुलर वर्ब है। द आर्टिकल है, क्राउड जो है सर आपका क्या है, कलेक्टिव नाउन। क्राउड आपका क्या है, कलेक्टिव नाउन है। जब हमने डेफिनेशन में क्या पढ़ा है, name of group of things and people. अब ये ग्रुप ऑफ पीपल है, अब ग्रुप ऑफ पीपल के लिए हमने एक नेम डिवाइड किया है क्राउड। तो क्राउड जो है ये आपका क्या है, कलेक्टिव नाउन। अगला पढ़ें sir ji. The dog sat his master, कुत्ता बैठा है मालिक के करीब। तो कुत्ता अपने मालिक के करीब बैठा है, मालिक के साथ बैठा है। तो the dog sat beside his master. Along उमूमी तौर पर कंपाउंड प्रेपोजिशन के साथ इस्तेमाल होता है, अलोंग विद। अक्रॉस जो है, जो रोड्स हैं, गलियां हैं, इनके साथ साथ। और ओवर जो है, जब कोई चीज हमारे बिल्कुल ऊपर होती है तो हम ओवर इस्तेमाल करते हैं, ज्यादा ऊपर हो तो अबव इस्तेमाल करते हैं। तो यहां पर जो सूटेबल ऑप्शन है सर वो आपका बिसाइड है। वेट टिल आई रिटर्न, मेरे आने तक इंतजार करो। वर्ब से शुरू हुआ है, इंपेरेटिव सेंटेंस है। Till sir, I heard a noise dash from the room.
अब यहां पर केम है, कमिंग है, कम है, will come है। ये जो कमिंग है यहां पर एज ए नाउन इस्तेमाल करेंगे सर। जब आईएनजी फॉर्म को बतौर नाउन इस्तेमाल करते हैं तो उसे हम जेरंड कहते हैं। क्या कहते हैं सर? जेरंड। और इसका तर्जुमा हम करते हैं ते हुए के साथ, ते हुए, ठीक हो गया, ती हुई, इस तरह हुए। I heard a noise from the room, मैंने कमरे से आती हुई या आते हुए शोर को सुना। मैंने, एंड पे चले जाएंगे लास्ट पे, मैंने कमरे से आते हुए एक शोर को सुना, तो भी यहां पर आ जाएगा coming. I heard a noise coming from the room, I heard a noise coming from the room. Clear है सर? आगे देखिए, पांचवा है he spoke very loud. He sir आपका क्या है? सब्जेक्ट। स्पोक आपका क्या है? वर्ब। वेरी क्या है? इंटेंसिफायर है। लाउड क्या है? ये आपका एडवर्ब है। बुक पर उसने सभी सारे को अंडरलाइन किया, वेरी लाउड। अब हम असल में होना चाहिए कि वेरी क्या है। ऑप्शन में कहता है ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है, एडवर्ब ऑफ डिग्री है या एडवर्ब ऑफ टाइम है। जो एडवर्ब ऑफ मैनर है ये आंसर देता है हाउ। जो एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है ये आंसर देता है how often. जो आपका एडवर्ब ऑफ डिग्री है that shows the intensity of the verb, and adverb of time shows us in which particular time the action takes place. Manner sir, इसको याद करने के लिए आप लिख सकते हैं कि मैनर जवाब देता है हाउ, कि कोई काम कैसे हुआ, ब्यूटीफुली, ठीक हो गया सर। फ्रीक्वेंसी जो है ये बताता है कि how often, कि कोई काम कितनी बार हुआ। डिग्री जो है ये क्या शो करता है? Intensity of the verb. Verb की इंटेंसिटी जाहिर करता है कि कोई शिद्दत कितनी है उसकी। और जो टाइम है ये व्हेन को जाहिर करता है, फॉर how long, कि कितनी देर कोई एक्शन टेक प्लेस हुआ, कितनी देर लगी है, तो ये टाइम है। अब ही स्पोक वेरी लाउड, वो बड़ी ऊंची आवाज में बोला, उसने बड़ी ऊंची आवाज में बात की, तो जो, जो स्पोक है वेरी जो है इस स्पोक की इंटेंसिटी को जाहिर करता है। तो सर आप कहेंगे कि जो वेरी है ये आपका एडवर्ब ऑफ डिग्री है।
रिवाइज करने की जरूरत तो नहीं है। आए जी छठे की तरफ। We watch him go. इससे पहले कि हम बताएं कि गो क्या है, वही हमारा क्या है, सब्जेक्ट। वॉच हमारा क्या है, वर्ब। हिम हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट। तो फिर गो क्या है? गो फिर क्या हो गया कि जब form of verb, specially first form of verb या to plus first form of verb बतौर नाउन इस्तेमाल हो, एडजेक्टिव इस्तेमाल हो, यानी वर्ब के तौर पर इस्तेमाल ना हो, एडवर्ब के तौर पर हो जाए, तो हम कहते हैं ये infinitive. There are two kinds of infinitive. एक तो हो गया इन्फिनेटिव, एक होता है बेयर इन्फिनेटिव। टू प्लस वर्ब की first form use as noun, adjective, adverb, तो हम कहेंगे ये आपका इन्फिनेटिव है। But first form of verb, base form of verb use as noun, adjective, adverb, हम कहेंगे ये सर आपका क्या है, बेयर इन्फिनेटिव। तो अब गो जो है ये सर आपका क्या है, बेयर इन्फिनेटिव है। खैर उसने बुक पर नहीं लिखा हुआ, आप मेंशन कर सकते हैं याद दहानी के लिए कि ये आपका क्या है, बेयर इन्फिनेटिव है। He is fond of cooking, he subject is main verb है सर, और फाउंड ऑफ ही की क्या है, खूबी है कि वो शौकीन है, तो ये आपका एडजेक्टिव है। कुकिंग क्या है फिर, कुकिंग क्या है, हमने पढ़ा है कि आईएनजी फॉर्म नाउन का काम करे तो हम कहते हैं कि ये सर हमारा क्या है, जेरंड है। प्रेजेंट पार्टिसिपल असल में फोर्थ फॉर्म होती है, फोर्थ फॉर्म को आप आईएनजी फॉर्म भी कहते हैं सर। यानी कि जब आईएनजी फॉर्म बतौर एडजेक्टिव काम करे या वर्ब फॉर्म के तौर पर काम करे तो हम कहते हैं कि ये क्या है सर, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। इन्फिनेटिव टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को कह लिया सर, ठीक हो गया। पास्ट पार्टिसिपल सर असल में थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है जो एडजेक्टिव का काम करती है या वर्ब की फॉर्म का काम करती है, तो उसे हम क्या कहेंगे, ये पास्ट पार्टिसिपल है। अब कुकिंग यहां नाउन का काम कर रहा तो आप कहेंगे सर ये क्या है, जेरंड है। अंडरस्टूड है सर। आगे देखिएगा, आठवां फिक्रा है, if you had studied hard you dash succeeded. हम कहेंगे सर ये थर्ड कंडीशनल है। ये क्या है sir, third conditional. Third conditional का जो स्ट्रक्चर है वो बड़ा सिंपल है। सबसे पहले इफ है, इफ क्लास में पास्ट परफेक्ट है सर, और पास्ट परफेक्ट में हैड के साथ थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इस्तेमाल होती है। ठीक हो गया सर। आगे जो मेन क्लास है उसमें हम इस्तेमाल करते हैं वुड का, उसके बाद हैव का और पास्ट पार्टिसिपल का।
ऊपर हमारा कंसेप्ट क्लियर हो गया है कि पास्ट पार्टिसिपल असल में थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है सर, गो कि वो एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल हो या वर्ब फॉर्म के तौर पर इस्तेमाल हो। तो अब देखिएगा, if you had studied hard, if past perfect tense, if past perfect tense, if past perfect tense, you dash succeeded, तो क्या हो जाएगा sir? You would have succeeded. Understood sir? You would have. आगे है the shoe is pressing on my toe, hold on. अमूमी तौर पर एक सेंटेंस में स्ट्रक्चर होता है, सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर आ जाता है वर्ब और उसके बाद आता है object. Subject, verb, object. Sir अब एक से ज्यादा लफ्ज ऑब्जेक्ट बन रहा है तो असल में अगर आप गौर करो तो जो ऑब्जेक्ट होता है, जो सब्जेक्ट होता है, ये आपका या तो नाउन होता है या फिर प्रोनाउन होता है। यानी जब एक से ज्यादा लफ्ज नाउन का काम करेंगे तो हम कहेंगे ये नाउन फ्रेज है। फ्रेज के मतलब हमने बड़ी बार पढ़ा हुआ कि phrase is a group of word which give some meaning, जो कुछ मानी देता है। अब द शू जो है ये सब्जेक्ट है, इज हमारा हेल्पिंग वर्ब है, प्रेसिंग जो है ये मेन वर्ब है। अब वर्ब के बाद सर आना है ऑब्जेक्ट। अब यहां पर एक से ज्यादा लफ्ज ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, नाउन का काम कर रहा है, तो हम कहेंगे ये नाउन फ्रेज। ये क्या है? नाउन फ्रेज है। The shoe is pressing on my toe. अगर प्रेपोजिशन से कोई, कोई फ्रेज है जो प्रेपोजिशन का काम कर रही है तो प्रेपोजिशनल फ्रेज, एडजेक्टिव का काम कर रही है कोई फ्रेज तो एडजेक्टिव फ्रेज, एडवर्ब का कोई काम कर रही है फ्रेज तो एडवर्ब फ्रेज। वेरी सिंपल, ठीक हो गया सर। एंड पे वो फिक्रा लिखता है कि जनाब इसकी तरतीब ठीक करें, तो कर दी। We are usually tired by the end of the day. That's all for today. So nice of you.